फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel scientific reason में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि क्या कारण है कि तना हमेशा ऊपर की ओर और तथा जड़ें नीचे की ओर बढ़ती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और लेटेस्ट वीडियो के लिए बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर कि हम जानना चाहते हैं कि तना हमेशा ऊपर की ओर और जड़ें हमेशा ज़मीन के नीचे की ओर क्यों जाती है। तो इनका मुख्य कारण है कि जब बीज अंकुरित होने के बाद जड़ें निकलती है तो वो हमेशा नीचे की ओर जाती है, जिसका जिसके पीछे एक फोर्स काम करता है, जिसको कि हिंदी में हम धनात्मक भू अभिवर्तन फोर्स कहते हैं और इंग्लिश में पॉजिटिव ग्राउंड रिसेप्शन फोर्स कहते हैं। इसी कारण से जड़ें हमेशा नीचे की ओर जाती है और उसी तरह से तना सदैव प्रकाश की ओर बढ़ती है, क्योंकि ऊपर की ओर एक विशेष बल काम करता है जिसको कि निगेटिव ग्राउंड रिसेप्शन फोर्स कहते हैं। यही कारण है कि तना हमेशा ऊपर की ओर तथा जड़ें नीचे की ओर बढ़ती है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें।